नमस्कार दोस्तों, GK Arjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन DSSSB PGT 2020 इतिहास और चैप्टर का नाम है आधुनिक भारत में आर्थिक गतिविधियाँ या ब्रिटिश भारत में आर्थिक गतिविधियाँ, ये भाग इक्यावन है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, poverty and un British rule in India नामक पुस्तक के लेखक थे। इस पुस्तक के लेखक कौन थे? इसका आंसर होगा सी, दादा भाई नौरोजी। कौन थे? दादा भाई नौरोजी। क्वेश्चन नंबर दो है, डलहौजी के पहले विलय सिद्धांत को किस राज्य पर लागू किया जा चुका था? तो डलहौजी से पहले विलय जो सिद्धांत था, विलय का सिद्धांत किस राज्य पर लागू किया जा चुका था, इसमें ऑप्शन के अनुसार लगाना है। तो देखिए इसका आंसर होगा डी, यानी मांडवी पर भी, कोलाबा और जालौर पर भी और सूरत पर भी। विलय का सिद्धांत ये सभी को के ऊपर लगाया गया था। क्वेश्चन नंबर तीन है, ब्रिटिश शासन द्वारा भारत से धन निष्कासन के बारे में सर्वप्रथम किसने लिखा? यानी ब्रिटिश शासन द्वारा भारत से धन निष्कासन के बारे में सर्वप्रथम किसने लिखा था? तो सबसे पहले ये लिखा था बाल गंगाधर तिलक ने। बाल गंगाधर तिलक ने धन निष्कासन के बारे में सबसे पहले लिखे थे ये। क्वेश्चन नंबर चार है, किन राष्ट्रवादियों ने भारत के आर्थिक शोषण का नाम निकास सिद्धांत या इसको इंग्लिश में ड्रेन थ्योरी दिया था? निकास सिद्धांत या इसी को इंग्लिश में ड्रेन थ्योरी कहा जाता है। तो ये कौन था? इसका भी आंसर हो जाएगा सी, दादा भाई नौरोजी। क्वेश्चन नंबर पांच है, आर्थिक निष्क्रमण सिद्धांत को निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका भी आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। यानी क्वेश्चन जो है का आंसर दादा भाई नौरोजी है, लेकिन क्वेश्चन जो पूछने का तरीका इसमें अलग-अलग टाइप से इसमें दिया गया है, इसलिए सभी क्वेश्चन को हम जो है एडिट किए हैं इसमें कि किस टाइप से पूछ सकता है इसमें धन निष्कासन संबंधित क्वेश्चन में। तो इसका भी आंसर दादा भाई दादा भाई नौरोजी। क्वेश्चन नंबर छः है, ब्रिटिश काल में कृषि भूमि का स्वामित्व किसे था? ब्रिटिश काल में कृषि भूमि का स्वामित्व किसे था? तो ब्रिटिश काल में कृषि भूमि का स्वामित्व किसे था? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी सभी था इसमें, व्यक्तिगत कृषकों को भी था, जमींदारों को भी था और ग्राम समुदाय को भी था। किसी कृषि भूमि का स्वामित्व या कृषि का मालिक या खेत का मालिक, तो इसमें सभी थे, व्यक्तिगत कृषक को भी था, जमींदार को भी था और ग्राम समुदाय को भी था। क्वेश्चन नंबर सात है, नील विद्रोह आरंभ हुआ था। तो नील विद्रोह कब आरंभ हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए अठारह सौ उनसठ में, यानी नील विद्रोह जो है अठारह सौ उनसठ में हुआ था बंगाल में। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से किसने नील दर्पण नामक नाटक की रचना की थी? नील दर्पण नामक नाटक की रचना की थी, तो ये की थी दीनबंधु मित्र ने, दीनबंधु मित्र ने। क्वेश्चन नंबर नौ है, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बंगाल में अस्थाई बंदोबस्त लागू करने वाले का नाम था। तो अस्थाई बंदोबस्त लागू करने वाला का नाम क्या था जो बंगाल में लागू किया सत्रह सौ तिरानवे में? इसका नाम था लॉर्ड कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस। अब देखिए भारत में जो है आर्थिक जो गतिविधियां का चैप्टर है, इसका आप लोग जो है लेक्चर वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप जाकर इसका लेक्चर वीडियो देखेंगे तो पूरा डिटेल में कुछ आपको समझ में आएगा। ब्लैक बोर्ड पर बताए हैं उसमें, और यहाँ जो प्रैक्टिस हो रहा है तो है ये क्वेश्चन, लेकिन वहाँ लेक्चर वीडियो देखेंगे आप तो आपको जो है स्पष्ट रूप से कंफर्म क्लियर हो जाएगा बेसिक फंडा क्या है इसका, कैसे जमींदारी प्रथा थी, कैसे अस्थाई, सब उसमें दिया गया स्पष्ट रूप से, तो उसको जाकर देखिएगा ज़रूर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस है, किस गवर्नर जनरल ने भारत में अस्थाई भू राजस्व व्यवस्था स्थापित की थी? अस्थाई भू राजस्व व्यवस्था ये स्थापित की थी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, लॉर्ड कॉर्नवालिस। अभी ऊपर क्वेश्चन था सत्रह सौ तिरानवे में।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, बंगाल तथा बिहार में अस्थाई बंदोबस्त लागू करने का श्रेय दिया जाता है। बंगाल तथा बिहार में अस्थाई बंदोबस्त लागू करने का श्रेय किसको दिया जाता है? इसका भी आंसर हो जाएगा बी, लॉर्ड कॉर्नवालिस को। यानी ये जो लागू किया गया था अस्थाई बंदोबस्त या अस्थाई भू राजस्व भी कहा जाता है इसको, तो ये बंगाल और बिहार में लागू किया गया था, जिसका श्रेय जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को। क्वेश्चन नंबर बारह है, ब्रिटिश सरकार द्वारा रैयतवाड़ी व्यवस्था का प्रचलन प्रारंभिक तौर पर किया गया था। ब्रिटिश सरकार द्वारा जो है रैयतवाड़ी व्यवस्था का प्रचलन प्रारंभिक तौर पर किया गया था। तो ये प्रारंभिक तौर पर किया गया था मद्रास और बम्बई में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, सूर्यास्त कानून ब्रिटिश सरकार की किस भू राज्य व्यवस्था से संबंधित था? सूर्यास्त कानून, तो ये सूर्यास्त कानून था अस्थाई बंदोबस्त से। क्वेश्चन नंबर चौदह है, बंगाल में अस्थाई बंदोबस्त से क्या हुआ? बंगाल में अस्थाई बंदोबस्त से क्या हुआ था? तो बंगाल में अस्थाई बंदोबस्त से हुआ था अंग्रेजों का समर्थन करने वाले कुलीन तंत्र का निर्माण हुआ। अंग्रेजों का समर्थन करने वाले कुलीन तंत्र का निर्माण हुआ था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में लागू अस्थाई बंदोबस्त व्यवस्था के साथ किस गवर्नर जनरल का नाम जुड़ा है? तो उस गवर्नर जनरल का नाम पूछा जा रहा है, तो उस समय था ये लॉर्ड कॉर्नवालिस। क्वेश्चन नंबर सोलह है, हथकरघा उन्नयन के क्षेत्र में ऑल इंडिया स्पिनर्स एसोसिएशन की स्थापना किसने की? तो ये स्थापना की थी महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने की थी इसकी स्थापना, 1925 में की थी ये ऑल इंडिया स्पिनर एसोसिएशन की स्थापना। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस सत्रह है, बंगाल में पंचवर्षीय बंदोबस्त निम्न में से किसने लागू किया था? तो बंगाल में पंचवर्षीय बंदोबस्त जो लागू किया था वो था वारेन हेस्टिंग्स। कौन था? वारेन हेस्टिंग। या इसी को जो है पंचवर्षीय नहीं कहकर पंचसाला भी कहा जाता है, जो अस्थायी बंदोबस्त था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, अठारह सौ इक्यासी का प्रथम फैक्ट्री अधिनियम मुख्यतः संबंधित था, किससे संबंधित था?
इसका आंसर हो जाएगा ए, बाल मजदूर से। बाल मजदूरों से संबंधित था, जो बाल मजदूरों को काम कराया जाता था। क्वेश्चन नंबर 20 है, सन 1918 में भारतीय उद्योग आयोग की अलग से निम्नलिखित में से किसने रिपोर्ट प्रस्तुत की थी? तो ये रिपोर्ट प्रस्तुत की थी मदन मोहन मालवीय ने। किसने की थी? मदन मोहन मालवीय ने। क्वेश्चन नंबर 21 है, व्हाइटले कमीशन संबंधित था। व्हाइटले कमीशन किससे संबंधित था? इसका आंसर हो जाएगा ए, श्रम से। क्वेश्चन नंबर 22 है, तालुकदारी व्यवस्था का संबंध था। तालुकदारी या इसी व्यवस्था को तालुकदारी को महालवाड़ी कहा जाता था। महालवाड़ी। लेक्चर देखेंगे आप वीडियो तो उसमें इसके बारे में स्पष्ट रूप से बताए हैं, वहां जाकर देख लीजिएगा आप लोग। तो तालुकदारी व्यवस्था का संबंध था किससे था ये? ये था अवध से। अवध में तालुकदारी व्यवस्था या महालवाड़ी व्यवस्था लागू थी। क्वेश्चन नंबर 23 है, भारत में कब इस्पात का उत्पादन आरंभ हुआ? भारत में कब इस्पात का आरंभ हुआ था उत्पादन? तो ये हुआ था 1912 में, यानी 1912 में ही भारत में इस्पात का उत्पादन शुरू कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 24 है, बंगाल में कुछ दस्तकारों पर अंग्रेजों ने अत्याचार किए, तो वे दस्तकार कौन थे? तो वे दस्तकार थे जुलाहे। कौन थे? जुलाहे, जिसको जुलाहा बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, अंग्रेजों द्वारा भारत में धन निष्कासन के विचार की व्याख्या किसने की थी? अंग्रेजों द्वारा पूछा इसमें, तो ये पूछा आंसर होगा इसका सी, दादा भाई नौरोजी। तो ये थे क्वेश्चन कुछ आज के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो भारत में आर्थिक गतिविधियां थी उससे संबंधित। ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।